हेलो फ्रेंड्स, ये गाड़ी है मारुति वैगनआर और इस गाड़ी की सर्विसिंग होनी है आज। सर्विस करने का तरीका मैं आपको बताऊंगा जिससे कि आप अपने आप घर पे भी सर्विस कर सकते हैं और वो सर्विस सेंटर से भी अच्छी। अगर आप खुद से नहीं भी कर सकते हैं तो कम से कम आप बाहर जाते हैं तो वहां सर्विस कराएंगे तो आप बता सकते हैं कि ये ये काम इसमें करने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले देखिए मैं बताऊं कि आपको अभी तो फिलहाल सिर्फ ये थर्टी नंबर का एक स्पिनर और एक स्क्रू ड्राइवर की जरूरत है और एक नीचे टब जिसमें कि हम ऑयल स्टोर करेंगे। ऑयल स्टोर करने के लिए इस टब को हमने सबसे पहले चैम्बर के नीचे लगाया। चैम्बर के पास देखेंगे तो एक थर्टीन एम एम का एक बोल्ट है। इस बोल्ट को खोलेंगे, इसको हम ड्रेन नट कहते हैं। ड्रेन नट जैसे ही इसको खोलेंगे यहाँ से सारा ऑयल जो भी यहाँ पे स्टोर हुआ है इंजन का वो हम इसमें बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, ये लिया मैंने स्पिनर और इस बोल्ट को लूज कर लिया। लूज करने के बाद स्लोली इसको खोलेंगे और लास्ट पॉइंट पे थोड़ा सा इसको रोकेंगे क्योंकि आपको अपना हाथ भी बचाना है, हो सकता है कि ऑयल गर्म हो, इस बात का ध्यान रखना है। थोड़ा सा देखिए लास्ट पॉइंट आएगा तो मैंने थोड़ा रोका और पीछे से हटा दिया। सारा ऑयल यहाँ पर अब आके स्टोर हो जाएगा। ये हमने फाइनली इसका ऑयल निकाल दिया है, इंजन ऑयल। अब इंजन ऑयल हमको नया डालना है। इसके साथ बाकी जो काम है पहले वो करते हैं। देखिए ये है ऑयल फिल्टर। ऑयल फिल्टर खोलने के लिए अगर आपका फिल्टर रिंच नहीं है तो स्क्रू ड्राइवर से इस तरह से होल कीजिए और होल करने के बाद ये देखिए होल हो गया। इसमें इसमें कोई भी ऐसी बड़ी चीज़, कोई रॉड वगैरह ऐसा फंसा के इसको इजीली हम खोल सकते हैं अगर फिल्टर रिंच नहीं है तो। वैसे तो फिल्टर रिंच खोलेंगे तो इजीली खुल जाएगा, अदरवाइज मैं इसलिए ये तरीका बता रहा हूँ कि अगर आप घर पे कर रहे हैं, नहीं फिल्टर रिंच है तो इस तरह से आप इसको खोल सकते हैं इजीली। ये देखिए ये लूज हो गया और इसको फिर हम हाथ से घुमाएंगे, हाथ से घुमा के ये ऑयल फिल्टर बाहर आ जाएगा। ये देखिए थोड़ा सा इससे भी बचाना है क्योंकि ऑयल यहाँ पे भी होगा, ऑयल फिल्टर के पास जो असेंबली में ऑयल होता है वो भी आएगा, तो इसको हमें नीचे करना है। ये देखिए फाइनली हमने देखिए ऑयल फिल्टर खोल लिया, ऑयल रिमूव कर दिया। ऑयल फिल्टर लगाने से पहले देखिए आपको ये याद रखना है कि ये जो फिल्टर है ये जेन्युइन फिल्टर है। इसके अंदर आप देखेंगे तो एक वॉल्व दिख रहा होगा। इस वॉल्व का क्या काम होता है, ये वॉल्व होता है बाईपास वॉल्व। इन केस अगर कभी आपने सर्विस बहुत लेट कराई और या फिर किसी भी कारण से फिल्टर चोक हुआ, तो चोक हुआ तो क्या करेगा, ये ऑयल को बाईपास करके चलाना शुरू कर देगा। ऐसा नहीं है कि ऑयल को रोक देगा। तो इसलिए इसके अंदर होता है ये बाईपास वॉल्व और ये ओरिजिनल फिल्टर में होगा, लोकल फिल्टर वगैरह में आजकल ये देते नहीं है। ये फर्क होता है ओरिजिनल का और लोकल का। तो हमको कोशिश करनी है कि जेन्युइन फिल्टर ही यूज़ करें यहाँ पे। तो अभी देखिए मैं एमजीपी का जेन्युइन फिल्टर लाया हूँ, ये है एमजीपी का जेन्युइन फिल्टर और ये भी फिल्टर कोई महंगा नहीं है, नाइन्टी रुपीज़ का फिल्टर है सिर्फ ये। तो ये देखिए ये खोला मैंने, इसके अंदर अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि इसके अंदर भी वो बाईपास वॉल्व होगा। ये देखिए ये अंदर दिख रहा है आपको व्हाइट कलर का ही चमकता हुआ, ये ये बाईपास वॉल्व है। जैसे ही प्रेशर इंक्रीज होता है, फिल्टर चोक हुआ तो ये ऑयल को बाईपास करके चलाना शुरू कर देता है। तो एक तरह से ये इंजन की सेफ्टी है, इस चीज को आपको याद रखना है। और फिल्टर फिट करने से पहले ये जो रबड़ रिंग दिख रहा है आपको, इस रबड़ रिंग पे थोड़ा सा ऑयल या ग्रीस वगैरह कुछ भी लुब्रिकेंट लगाना है ताकि जब भी हम इसको टाइट करेंगे तो ये इजीली वहां पे फिट हो जाए और जितना इसको अंदर जाना है वहां तक जा पाए। नहीं तो ये क्या होगा कि ये रबड़ वहां पे इसको रोकने लगेगी और हमको लगेगा कि फिल्टर ज्यादा टाइट हो गया है। तो देखिए मैंने यहाँ पे ऑयल लगाया और ऑयल लगा के मैंने इसको ये टाइट कर दिया। ये देखिए सिंपली अभी देखिए मेरे पास ग्रिप अच्छी है, मैं अच्छे से टाइट कर पाता हूँ, तो मैंने इसको हाथ से टाइट कर दिया। और ये जो ड्रेन नट है, इस ड्रेन नट को क्लीन करना जरूरी होता है क्योंकि आयरन पार्टिकल्स जो भी छोटे छोटे आते हैं वो आके यहाँ पे चिपक जाते हैं, तो इसको भी क्लीन कर लेना है। क्लीन करने के बाद ड्रेन नट बिल्कुल याद से आपको लगा देना है, ऐसा ना हो कि हम ऑयल डाल दें और ड्रेन नट लगाना भूल जाएं। तो देखिए ड्रेन नट मैंने लगा दिया, थोड़ी देर इसको छोड़ना पड़ता है, कम से कम आधा घंटा छोड़ देंगे तो ज़्यादा अच्छा है कि जितना भी ऑयल होगा वो सारा अच्छे से ड्रेन हो जाएगा। इसके बाद इसको क्लीन करना जरूरी है क्योंकि लीकेज टेस्ट करने में फिर हमको पता रहेगा कि यहाँ लीकेज है। एमजीपी से लिया मैंने ये शेल का इंजन ऑयल और ये लिया मैंने five W thirty, five W thirty three point five litre की पैकिंग में है, लेकिन इसमें अप्रॉक्स 3.1 लीटर के आसपास आएगा। जो भी आएगा ऑयल गेज के हिसाब से हम डालेंगे इसमें। ये देखिए यहाँ पे होता है ऑयल कैप, ये ऑयल कैप को हमें खोलना होता है और इसके अंदर सिंपल ये ऑयल हमको डालना है। ये देखिए कुछ भी ऐसे कीप वगैरह लगा लीजिए जिससे कि ये ऑयल इधर उधर ना फैले, अदरवाइज क्या होता है ये निकल के फिर बेल्ट वगैरह पे जाता है तो वो अच्छा नहीं है। कोशिश कीजिए कि ऑयल जितना भी निकले या फिर कुछ ऐसा डालते समय वो सारी चीज़ें बेल्ट पे या किसी और पार्ट पे गिरे नहीं। ये देखिए ये सील रहती है, ये सील खोली मैंने और सील खोलने के बाद यहाँ पे इसको डालना शुरू कर दिया। पूरा इंजन ऑयल नहीं डालना है, थोड़ा सा इसमें बचाना है क्योंकि ये 3.5 लीटर है। अब इसके बाद हमको क्या करना है, ऑयल गेज चेक करना है। ये देखिए ये येलो कलर का टैब है, इसको निकालना है सीधे और यहाँ पे दो पॉइंट बने होंगे। अभी मैं क्लीन करता हूँ, ये देखिए क्लीन करके दिखाता हूँ आपको। दो पॉइंट बने हैं, ये एक मिनिमम एक मैक्सिमम। ये नीचे वाला मिनिमम होता है और ऊपर वाला मैक्सिमम। मिनिमम से मैक्सिमम के बीच तक इंजन ऑयल होना चाहिए तो वो आपके इंजन के लिए पूरा रहेगा। तो ये देखिए क्लीन करके और दोबारा मैंने डिप किया, दोबारा डिप किया तो ये देख रहे हैं लगभग मैक्सिमम पॉइंट तक आ चुका है। तो अभी हमको इंजन ऑयल और डालने की जरूरत नहीं है, इसको गेज को हम वापस लगा देंगे और ये fuel cap, sorry oil cap जो है ये ऑयल कैप यहाँ पे लगा देते हैं। अब इसके बाद देखिए नंबर आता है हमारे एयर फिल्टर का। एयर फिल्टर खोलने के लिए देखिए ऊपर ये असेंबली है, वायर इसके साथ लगा हुआ होता है। ये वायर हटाया मैंने और इस असेंबली को मैं पूरा बाहर निकालूंगा। ये बाहर निकालूंगा तो इसके अंदर ही हमारा फिल्टर फिट है। ये साइड से हमको ये होज वगैरह निकालने होते हैं, जिस जो कि सक्शन होज है उस होज को भी निकालना है। पीछे एक स्क्रू लगा हुआ है उसको भी हटा देता हूं मैं। और यहाँ से देखिए अब ये बॉक्स हमारा बाहर आ जाएगा। ये बॉक्स बाहर आ गया। अब इसके ठीक नीचे इग्निशन कॉइल, spark plug, ये सारी चीजों पे पहले हम काम करेंगे। ये देखिए ये लगी है इग्निशन कॉइल। यहाँ पे क्या होता है कि करंट यहीं बूस्ट होता है। इग्निशन कॉइल जब Spark Plug के साथ ही लगी है तो पीछे से सप्लाई आती है, करंट यहाँ बूस्ट होता है और सीधे Spark Plug तक जाता है। तो देखिए टेन एम एम के सॉकेट चाहिए हमको, यहाँ पे टेन एम एम की गोटी से इसको खोल लेंगे। खोलने के बाद इस इग्निशन कॉइल को निकाल के मैं अभी आपको बताऊंगा कि Dielectric Grease क्या है। एक्चुअल में पिछली वीडियोस में भी मैंने बताया था, लेकिन एक सर ने मुझे कमेंट किया कि सर आपने डिटेल में नहीं बताया, आपने लगा के नहीं बताया, Spark Plug खोलना और लगाना नहीं बताया। तो वो इस वीडियो में मैं कवर कर रहा हूँ क्योंकि मुझे अच्छा लगता है कि आप लोग कुछ सजेशन देते हैं, क्योंकि आपके पॉइंट से क्या दिख रहा है वो आप बता सकते हैं अच्छे से। तो अभी देखिए मैंने इसको खोला और ये यहाँ पे लगा हुआ है Spark Plug.
इस स्पार्क प्लग को खोलने के लिए 16 mm का हमको सॉकेट चाहिए होगा, उस सॉकेट से इसको खोलेंगे। अभी तीनों कॉइल हटा दी मैंने, कॉइल हटाने के बाद ये तीनों मैंने अलग रख दी। अभी देखिए ये है सिंपल दिख रहा है, सेकंड और ये थर्ड, ये तीन स्पार्क प्लग हैं क्योंकि ये तीन सिलेंडर इंजन है तो इसके अंदर तीन है। 16 mm का ये सॉकेट है, ये थोड़ा सा लंबा सॉकेट होता है क्योंकि स्पार्क प्लग जो है थोड़ा सा लंबा होगा तो वहां तक इसमें आ पाए। एक एक्सटेंशन लगाया मैंने बीच में, एक्सटेंशन लगा के इसको ऊपर तक किया और सिंपल इसको रैचेट से मैंने खोल दिया। ये देखिए ये लूज किया। अब इसी तरह से ये तीनों स्पार्क प्लग हमको निकालने हैं, वन टू थ्री। इन स्पार्क प्लग में एक्चुअल में क्या होता है कि मॉइस्चर आता है और वो मॉइस्चर हमारे स्पार्क प्लग को खराब करने में एक मेन रोल प्ले करता है। साथ ही उसके मिसिंग भी बहुत जल्दी आती है गाड़ी के अंदर। कभी भी आप इंजन की वॉशिंग करें तो देखिएगा इस इंजन में आपको मिसिंग आएगी थोड़ी देर तक। देखिए ये निकाला मैंने स्पार्क प्लग इसका, और इसका स्पार्क प्लग बिल्कुल ठीक है, यानी कि ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है इंजन के अंदर। स्पार्क प्लग के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है कि आप कैसे चेक कर सकते हैं स्पार्क प्लग से इंजन की कंडीशन, ऊपर आई बटन में दे दूंगा, वहां से देख लीजिएगा। इसको फिलहाल करते हैं क्लीन। थ्रोटल क्लीनर है, देखिए थ्रोटल क्लीनर मैंने थोड़ा सा इस पर स्प्रे किया इनके टिप्स पे, और ये तीनों पे किया मैंने। इसको क्या करना होता है, इसका जो गैप है, ये गैप मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कभी भी इसको गैप को नहीं छेड़ना है आपने, गैप को वैसे ही रखना है। और ये सैंड पेपर से देखिए मैंने इसको क्लीन किया, बहुत ज्यादा इसके ऊपर डिपॉजिट वगैरह ऐसा कुछ था नहीं तो मुझे ज्यादा मेहनत की जरूरत नहीं पड़ी। अभी देखिए ये स्पार्क प्लग मेरे रेडी हो गए हैं। और ये देखिए ये है grease, silicone grease, high temperature grease, ये मैं भर दूंगा इसके थ्रेड्स के बीच में। थ्रेड्स मतलब वो थ्रेड नहीं जो हमारे फिट होने हैं ब्लॉक में, ये जहां पे इसका सॉरी कनेक्टर ऊपर आता है ये वाली जगह पे। अब क्या होगा, देखिए ये फील हो गया हमारे Dielectric Grease की तरह। और ये जो ग्रीस है देखिए कैलिपर ग्रीस है जो मैं यहाँ पे अभी यूज कर रहा हूँ, कैलिपर ग्रीस यूज कर रहा हूँ, क्यों? क्योंकि ये हाई टेम्परेचर ग्रीस है और सिलिकॉन बेस्ड है। अब ये मॉइस्चर को एंटर नहीं होने देगा। साथ ही क्या होगा, वो खाली स्पेस जो था वो स्पेस भर गया इससे, तो मॉइस्चर यहाँ पे जमा नहीं हो सकता। नहीं तो क्या होता है कि मॉइस्चर अगर यहाँ पे जमा रहेगा तो करंट फ्लो होने के चांसेस रहते हैं, करंट जब फ्लो होगा तो इंजन के अंदर मिसिंग आएगी। तो ये देखिए ये लगाया मैंने इस तरह से, मिसिंग आती है तो फिर क्या होता है कि करंट देखिए यहाँ पे स्पार्क करता है, जैसे इस स्पार्क प्लग में है, ये इस गाड़ी का नहीं है दूसरी गाड़ी का है। यहाँ से क्या होता है करंट वहां से फ्लो होगा, मॉइस्चर के थ्रू रन करेगा और यहाँ तक आएगा। गाड़ी के अंदर भी मिसिंग आएगी, पूरा करंट जो हमारे सिलेंडर को चाहिए फ्यूल को बर्न करने के लिए वो पहुंच नहीं पाएगा। और इसके बाद ये कैप फुल टाइट होना चाहिए, जब ये टाइट होगा तो इसके साइड के एरिया में यहाँ पे देखिए जो ग्रीस होगा उसको फिक्स कर देगा। अभी क्या करना है, देखिए स्पार्क प्लग हमको इसके सिलेंडर में फिट कर देने हैं, वन टू और ये थ्री, ये तीनों स्पार्क प्लग हमको फिट करने हैं। सेम उसी तरह से फिट करने हैं जैसे हमने खोले थे। ये 16 mm का सॉकेट एक्सटेंशन के साथ लगा के और इसको हमको टाइट कर देना है। पहले जब हम लोग थ्रेड चढ़ाते हैं तो बिल्कुल हाथ से चढ़ाइए, ऐसा नहीं कि पहले ही आप इसमें रैचेट वगैरह फिट कर दें, नहीं, पहले हाथ से लगाइए ताकि आपको थ्रेड फील हो जाए कि थ्रेड बिल्कुल राइट चढ़ रहे हैं। स्टार्टिंग में अगर टाइट चलता है तो तुरंत उसको वापस खोलिए क्योंकि वो थ्रेड को फिर डैमेज कर सकता है। अभी मैंने हाथ से इसको टाइट किया, उसके बाद फिर रैचेट का यूज किया। इसी तरह से अब क्या करना होता है, देखिए ये जो कॉइल का ये प्लग है, इसके बीच का सेंटर पॉइंट है, यहाँ पे मैं सीआरसी क्लीनर डालूंगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर अगर कुछ कार्बन वगैरह होगा या फिर मॉइस्चर होगा तो वो उसको रिमूव करेगा।
सीआरसी क्लीनर ये इलेक्ट्रो क्लीनर है, इलेक्ट्रिकल पार्ट्स के लिए ही काम में आता है। तो मैं इससे यहाँ पे स्प्रे करूंगा और इस तरह के तीनों कॉइलों पे स्प्रे करना है। एक चीज और है, देखिए मैंने Dielectric Grease spark plug में तो लगाया है, जब हमको इसके कपलर में लगाना हो, यानी कि जो कॉइल का जो इसका लीड है, इस लीड में लगाना हो तो क्या करना होगा। लीड में लगाने के लिए सर ने बोला था कि आपने दिखाया नहीं कैसे लगाते हैं, तो देखिए ये इस तरह से ग्रीस लगाते हैं यहाँ पे, ये इस तरह से। और इसके बाद ये एयरबड्स होते हैं जिससे हम लोग कान साफ करते हैं, ये एयरबड लीजिए और इसको किनारे किनारे घुमाइए। अच्छा, ये चीज ध्यान रखनी है आपको, जो बीच का टिप है जो करंट सप्लाई करता है उस पर ये ग्रीस अप्लाई नहीं होना चाहिए, ना ही स्पार्क प्लग के और ना ही ये कॉइल के। क्यों? क्योंकि ये जो ग्रीस है करंट को फ्लो नहीं होने देता। अगर ये उस पॉइंट पे आएगा तो फिर वहां से करंट को जहां फ्लो होना है वहां नहीं होने देगा। अब नंबर आता है ये कनेक्टर्स का। ये जो कनेक्टर्स हैं, इन कनेक्टर्स को भी हम एक बार क्लीन करेंगे सीआरसी क्लीनर से। यहाँ पे बस सिंपल स्प्रे करना है और यहाँ पे लगा देना है। मॉइस्चर वगैरह, कार्बन वगैरह जो भी होगा वो यहाँ से हट जाएगा। मिसिंग के एक परसेंट भी चांसेस नहीं रहते हैं अगर हम इस तरह से ये सारे काम करते हैं। बताने का सारा मकसद ये है कि अगर आप खुद से करते हैं तो अच्छी बात है, अदरवाइज आप सर्विस सेंटर वालों को बता सकते हैं या जहां पे भी आप काम कर रहे हैं वहां बता सकते हैं कि ऐसे कीजिए। एयर फिल्टर देखिए सिंपल खोलना हर कोई जानता है। एयर फिल्टर तो बहुत इजीली हम लोग वैसे भी खोल के साफ करते हैं, पहले भी मैंने दिखाया है। तो अभी मुझे एयर फिल्टर जेन्युइन मिला नहीं था, इस वजह से मैंने क्या किया, अभी इसी एयर फिल्टर को क्लीन किया कंप्रेस्ड एयर से, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदा नहीं है ये, चोक नहीं है इतना, क्योंकि हम टाइम टू टाइम इसको साफ कर लेते हैं तो इतनी जल्दी ये चोक होता नहीं है। इसके बाद ये सारा सरफेस, ये पूरा आउटर ये क्लीन किया हमने। जरूरत पड़े आपको तो प्रेशर से पानी से भी वॉश कर सकते हैं। इसको मैं कर लेता हूँ पानी से वॉश। पानी से वॉश कर रहा हूँ, थोड़ा सा और अच्छे से क्लीन हो जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा डस्ट वगैरह आ गई थी इस पर। तो ये ऊपर से भी मैंने क्लीन किया और कंप्रेस्ड एयर देके इसको सुखा दिया अंदर से भी। ये याद रखिए अंदर इसमें पानी वगैरह ना रहे तो ज़्यादा अच्छा है। फाइनली देखिए फिल्टर फिट कर दिया मैंने, फिल्टर लगाया, ये उसके ऊपर का बॉक्स फिट किया। बॉक्स फिट करने के बाद देखिए नीचे दो लॉक होते हैं, दो लॉक को फंसाने के बाद ये ऊपर से दो क्लैंप हैं, ये सिंपल यहाँ से इजीली फिट हो जाते हैं। अब क्या करना है हमको, ये जो एयर फिल्टर है, ये एयर फिल्टर का ऊपर का कवर, ये पूरा कवर हमको सेम वैसे ही वहां फिट कर देना है। इसमें कोई फिटिंग ज़्यादा नहीं है, तीन पॉइंट नीचे बने हुए हैं, वहां से देखेंगे आपको उन पॉइंट्स पे पॉइंट मिला लेंगे, इसको पीछे मिलाएंगे और ये फिट हो जाएगा। इसके ऊपर का वायर और ये होस जहां से ये एयर सक करता है। तो ये सारी चीजें फिट हो गई। एक बार ऑयल लेवल एक बार फिर से चेक कर देंगे। ये देखिए ऑयल लेवल निकाला मैंने, मिनिमम मैक्सिमम दो पॉइंट पहले ही बताए थे मैंने आपको, अभी ये मैक्सिमम लेवल पे बराबर है, ऑयल पूरा है। अभी तो देखिए सर्विस के लगभग कुछ काम कंप्लीट हो गए हैं, गाड़ी को स्टार्ट कर लेते हैं। गाड़ी स्टार्ट करने के बाद ब्रेक ऑयल वगैरह और बैटरी के टर्मिनल्स, लाइटिंग, ये सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें मैं एक एक करके बताऊंगा तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, फिर भी मैं एक बार लोकेशन दिखा देता हूं आपको। अभी इसमें सारी चीज़ें पूरी हैं। विंडशील्ड वॉशर यहाँ पे डालते हैं, ब्रेक ऑयल अगर मिनिमम मैक्सिमम यहाँ पे देखिए मार्क बना हुआ है, मिनिमम मैक्सिमम, अगर मिनिमम से नीचे जाता है तो इसको टॉपअप करना होगा। टॉपअप वही करना है, डॉट थ्री है तो डॉट थ्री, डॉट फोर है तो डॉट फोर। बैटरी, बैटरी के टर्मिनल क्लीन करेंगे और साथ में ये कूलेंट रिजर्वर बॉक्स, ये देखिए ये चेक किया हमने, कूलेंट रिजर्वर में पूरा भी कूलेंट है, इसकी कोई जरूरत नहीं है किसी टॉपअप की।
बैटरी के टर्मिनल्स, बैटरी का पानी, ग्रेविटी, ये सारी चीज़ें चेक करने के लिए मैंने अलग से वीडियो बनाई हुई है, चाहे तो आप लोग वहां से भी जाके देख के देख सकते हैं। सीआरसी क्लीनर थोड़ा सा स्प्रे कर देते हैं जिससे मॉइस्चर वगैरह जो यहाँ पे होगा यहाँ पे हट जाएगा। अभी हाल में ही मैंने इसका बैटरी का कुछ काम किया था तो बाकी इसके ग्रेविटी वगैरह सारी चीज़ें चेक की थी। तो फिलहाल सर्विस तो पूरी हो गई है। आपको अगर ये पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। हाँ, कोई मन में सवाल आता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thanks for watching.